आंवले की दोस्तों घर पे आज हम आपको एक ऐसी खुराक बनाना सिखाएँगे जो कि सिर्फ आचार नहीं है दोस्तों, ये जड़ी बूटी है। ये लंबे समय तक खराब नहीं होती क्योंकि इसको मेरे मम्मी पापा ने तैयार किया है। कैसे करना है वो मैं आपको बताऊँगा। लेकिन बालों का झड़ना, आंखों की रोशनी कमज़ोर होना, जोड़ों घुटनों का दर्द होना, खून की कमी होना, ताकत की पुरुषों में अंदरूनी कमी होना, इसके अलावा हार्मोनल इंबैलेंस होना, लंबी आयु तक जीना चाहते तो इससे महत्वपूर्ण दूसरी कोई औषधि आपके लिए हो नहीं सकती। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक अवश्य देखें। यहाँ पे मैंने 50 ग्राम की मात्रा में मेरी मम्मी ने यहाँ पे मेथी दाना लेकर के उसको ड्राई रोस्ट कर लिया है, भून लिया है फेनुग्रीक सीड्स को। यहाँ पे 50 ग्राम की ही मात्रा में, बराबर मात्रा में हमने लेने हैं सौंफ, जिसको अंग्रेजी में फेनल सीड्स कहते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, है ना। हमें कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं, बस हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है अगर आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। साथ में हमें फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। एक मित्र को ये वीडियो शेयर कर दें, क्या पता उसकी मदद हो जाए, और जो दूसरों की मदद करता है ना दोस्तों, ऊपर वाला उनकी ज़रूर मदद करता है। सच्चे दिल से अगर आप आयुर्वेद पे भरोसा करते हैं, आपको लगता है कि आयुर्वेद की जड़ी बूटियां हमारे शरीर में काम करती हैं, तो कमेंट सेक्शन में यस लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। आने वाले समय में, आने वाली वीडियोस में हम एक लकी विनर का, विजेता का अपनी वीडियोस में नाम लेंगे, जिसका सबसे बढ़िया कमेंट होगा इससे रिलेटेड कि आयुर्वेद की कौन सी औषधि आपके घर में, आपके परिवार में आपकी मदद करी है, तो उसके बारे में आपको नीचे लिख के अपना एक्सपीरियंस शेयर करना है। यहाँ पे हमने 2 किलो आंवले ले लिए। आंवले ये देसी वाले, मार्केट वाले हमने नहीं लिए, जो बहुत बड़े-बड़े होते हैं वो अच्छे नहीं होते, उसमें विटामिन सी कम होता है। इस तरह से अच्छे से आपको साफ सुथरे पानी से वॉश कर लेना है, अपने हाथों को धो लेना है, उसी के बाद में आपको ये अचार बनाना है। और ये जो मेरी मम्मी और पापा अचार बना रहे हैं ना दोस्तों, ये 10 साल क्या 20 साल तक भी खराब नहीं होता है। तेल हमने यहाँ पे ले लिया कितनी मात्रा में, सरसों का तेल लिया दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं कम से कम 250 मिलीलीटर की मात्रा में, एक पाव आप कह सकते हैं। इसको धीमी आंच पे आपको गर्म करना है और वहीं पे जो हमने दोस्तों मेथी दाने को अच्छे से ड्राई रोस्ट किया था, जिसको हम फेनिग्रिक सीड्स कहते हैं, उसको आपको ग्राइंड करना है। लेकिन ग्राइंड कैसे करना है, तेज़ी से मशीन को ऑन नहीं करना है, धीरे धीरे करके रुक रुक के आपको पीसना है ताकि इसके पोषक तत्व डिस्ट्रॉय नहीं हो। इस तरह से पाउडर बना लेना, लाइव वीडियो में आप देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों सौंफ जो हमने भूने थे, ड्राई रोस्ट किए थे फेनल सीड, सौंफ को भी आपको इस तरह से क्या करना है, मिक्सी ग्राइंडर में डाल करके धीरे धीरे करके दोस्तों आपको क्या करना है कि इसको भी भून लेना है। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं बहुत मेहनत से दोस्तों आपके लिए वीडियोस बनाता हूं और मम्मी ने पापा ने आपके लिए अचार बनाया है तो एक लाइक तो बनता है दोस्तों, और ये कभी ख़राब नहीं होगा इस तरह से बनाएंगे। फेनल सीड्स आप देख सकते हैं, जिसको हम सौंफ कहते हैं, वो दोस्तों हमारे पेट के लिए, डाइजेशन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। उनको भी पीस करके पाउडर बनाया। तेल भी आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत अच्छे से दोस्तों पक चुका है। इसके बीच में आंवले डाल करके जो हमने धोए थे, पूरे दो ढाई किलो आंवले, जितने भी 2 किलो यहाँ पे मैंने लिए, अच्छे से सबको फ्राई कर लेना है दोस्तों। फ्राई कब तक करना है, गोल्डन, जब तक आपके गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते, हल्के हल्के, ज़्यादा फ्राई ना करें। और जो गैस की आंच है वो मीडियम होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा हाई नहीं होनी चाहिए।
बहुत ज़्यादा हाई होगी तो पोषक तत्व डिस्ट्रॉय हो जाते हैं दोस्तों इसके बीच में से विटामिन्स। लेकिन सरसों के तेल में इस तरह से मीडियम आंच पे अगर आप फ्राई करेंगे तो पोषक तत्व बहुत ज़्यादा डिस्ट्रॉय क्या बिल्कुल भी डिस्ट्रॉय नहीं होंगे, ये चीज़ का ध्यान रखें। तो अभी मैं आपको क्या करूँगा, एक कढ़ाई में आपको नीचे पेपर रख के इसको अच्छे से निकाल लेना ताकि तेल इसका सारा निकल जाए। दोस्तों यहाँ पे जिन लोगों को हार्ट की प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा है वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अच्छे से इसका तेल निकाल लेना है कढ़ाई में आपको, ठीक है, ये चीज़ का ध्यान रखें। स्टेनर से आपको अच्छे से तेल निकाल लेना। आगे मैं आपको जो मम्मी पापा जो प्रोसीजर बता रहे हैं उसी तरह से आपको प्रोसीजर फॉलो करना है। आपका अचार दोस्तों सालों साल तक खराब नहीं होगा। इसके अलावा दोस्तों फिर से मैं आप सभी से रिक्वेस्ट कर रहा हूं, कमेंट सेक्शन में यस लिखना बिल्कुल भी ना भूलें, सच्चे दिल से अगर आप आयुर्वेद पे भरोसा करते हैं।
जी जी, इसमें आप क्या डाल रहे हैं ये?
ये सौंफ है थोड़े से भुने हुए।
अच्छा, ये जो तेल में आंवला फ्राई किया था उसमें भुने हुए सौंफ डाले हैं,
अच्छा फिर उसके बाद साबुत ये डाल रही हूँ, मेथी डाल रही हूँ थोड़ी सी।
साबुत मेथी डाल रहे हैं। उसके बाद में ये कितनी कितनी क्वांटिटी है? चार पाँच ग्राम,
ये है दस दस ग्राम, बीस बीस ग्राम,
ठीक है, दस, ठीक है, बीस ग्राम, ठीक है
बीस बीस ग्राम है। फिर उसके बाद ये डाल रही हूँ सौंफ।
जी। ये सौंफ का पाउडर उसके बाद डाल रहे हैं, ठीक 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 ठीक।
हाँ जी हाँ जी,
सौंफ का पाउडर इसके बीच में मिला देना है इस तरह से। ये कितनी क्वांटिटी में मिला रहे हैं आप?
ये बीस ग्राम।
बीस ग्राम की क्वांटिटी में ये, ठीक है।
हाँ जी, ये इसके बाद ये मेथी का, हाँ जी, मेथी का पाउडर डाल रही हूँ बीस ग्राम।
ये मेथी का पाउडर जो भुना था, भुना था और पीसा था, ये भी बीस ग्राम डालना है, ठीक है जी।
हाँ हाँ जी, अच्छा,
अब ये कितनी क्वांटिटी में हल्दी डालनी है?
बीस ग्राम है ये।
ठीक है, दस से बीस ग्राम ये हल्दी आप जो लाइव वीडियो में देख रहे हैं इतनी क्वांटिटी में इसके बीच में मिला लेनी है।
अच्छा, फिर उसके बाद ये मिर्च है, लाल मिर्च,
जी जी, ये क्या है? ये कौन सी मिर्च है? ये कश्मीरी है या बिना मिर्ची वाली है? ये कश्मीरी लाल मिर्च, मोटी वाली, ठीक है, दरदरी पीसी हुई, ठीक है।
कश्मीरी मिर्च है मोटी। हाँ जी, दड़ा मिर्च, हाँ ये भी बीस ग्राम डाल रही हूँ।
ये कितनी क्वांटिटी? या स्वाद अनुसार जैसे आपको मिर्ची टेस्ट लगती है, ठीक है जी जी जी।
हाँ मैं तो बीस ग्राम डाल रही हूँ। अच्छा, फिर इसके बाद मैं नमक डाल रही हूँ पचास ग्राम।
नमक कितनी क्वांटिटी? नमक पचास ग्राम या स्वाद अनुसार आप देख सकते हैं जैसे आप अचार डालते हैं। जी, आप देख सकते हैं। और ये आंवला कितने कितने किलो आंवले का अचार बना रहे हैं आप?
ये हम दो किलो आंवले हैं।
ठीक है ठीक है, ओके। तो ये डल गया नमक इसके बीच में।
हाँ जी।
अच्छे से दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी मम्मा है, वो इसको अच्छे से हाथों से मिक्स कर रही हैं। और माँ के हाथ के अचार का क्या ही मतलब है जब वो हाथ से मिक्स ना किया जाए। अच्छे से हैंड्स को वॉश करने के बाद ही मेरी मम्मा इसको अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। तो इसी तरह से आपको मिक्स करने के बाद एक चम्मच जो पका हुआ तेल है दोस्तों, गर्म नहीं होना चाहिए, ठंडा होना चाहिए। गर्म करने के बाद, पकने के बाद वो आपको इसके बीच में मिला करके इस तरह से हाथों से मिक्स कर लेना है। ये आंवले को आप डब्बे में डाल करके रखें, अभी भी ये बना नहीं है, इसमें एक और चीज़ मिलानी है, लेकिन मैं आपको फ़ायदे बता देता हूँ। पुरुषों में खून की कमी, ताकत की कमी, तंदुरुस्ती, चुस्ती फुर्ती की कमी नहीं रहती है, अंदर वाली ताकत की कमी उसको ये दूर करेगा। किसी भी प्रकार की हड्डियों की कमजोरी, जोड़ों घुटनों का दर्द, आंखों की रोशनी कमजोर रहती है, बाल अगर आपके बहुत अधिक झड़ते हैं, उम्र से पहले सफ़ेद हो गए हैं, और किसी भी तरह का दोस्तों आपको जॉइंट पेन या नी पेन रहता है, उसको ये ठीक करेगा।
अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर या हार्ट के ब्लॉकेज की प्रॉब्लम है, सबसे महत्वपूर्ण और ज़रूरी औषधि है ये, पेशेंट को ज़रूर खिलाएं। दोस्तों यहाँ पे हमने कांच का डब्बा लिया है। ध्यान रखिए, आयुर्वेद में हमेशा सजेस्ट किया जाता है कि कांच के डब्बे में ही ये जड़ी बूटियों को, औषधियों को, अचार को डाल करके रखें। तो यहाँ पे हमने कांच का डब्बा लिया, आपको भी कांच का ही डब्बा लेना है। बहुत सारे लोग प्लास्टिक का डब्बा लेते हैं, वो सही नहीं होता है। इसका सेवन करें दोस्तों, आपको 112 तरह के आयुर्वेद के फायदे शरीर में होंगे। कोई भी मरीज भी इसको खा सकता है, थोड़ी-थोड़ी मात्रा में, गर्मियों में भी सर्दियों में भी। मुझे उम्मीद है आज की जानकारी और आज की ये दोस्तों अचार बनाने की रेसिपी आपको बेहद ही पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना, हमें फॉलो करना, एक मित्र को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।